Hello engineers, this robotics Kanti आज आपके लिए लाए हैं attiny85, यानी कि एटीनी कोई भी माइक्रो कंट्रोलर आसानी से डायरेक्ट USB के माध्यम से हम लोग इसका प्रोग्राम अपलोड कर सकते हैं। तो प्रोग्राम हम लोग अपलोड करने के लिए arduino की जरूरत होता है। यहाँ पे कोई arduino की जरूरत नहीं, कोई आईसी की जरूरत नहीं होता। डायरेक्ट हम लोग USB से प्रोग्राम अपलोड कर सकते हैं। वो किस प्रकार से करते हैं, आइए देखते हैं।
Robotics Kanti.
पहले हम लोग attiny माइक्रो कंट्रोलर के अंदर प्रोग्राम अपलोड करने के लिए arduino के इस्तेमाल करते थे। तो इस arduino के वजह से हम लोग प्रोग्राम आसानी से अपलोड कर सकते हैं। लेकिन अभी जो प्रोग्राम अपलोड करेंगे वो कोई माइक्रो कंट्रोलर या कोई आईसी के बिना हम लोग डायरेक्ट पीसी से प्रोग्राम अपलोड कर सकते हैं। तो इसको प्रोग्रामिंग अपलोड करने का तरीका किस प्रकार से होते हैं, आइए सीखते हैं। This video sponsored by quartz component dot com. यहाँ पे आप लोगों को आसानी से कम रेट पे बहुत सारी क्वालिटी का पार्ट्स मिल जाएगा। ऑर्डर करने के लिए प्रोडक्ट को सर्च कीजिए, प्रोडक्ट पर क्लिक करके ऐड टू कार्ट करके कूपन कोड डालिए और आपको मिल जाएगा 15% ऑफ कोई भी प्रोडक्ट पर, और 5 दिनों के अंदर आपके पास पहुंच जाएगा आपके पार्ट्स। अच्छे क्वालिटी पार्ट्स के लिए ओनली फॉर क्वार्ट्ज कंपोनेंट।
और माइक्रो कंट्रोलर के अंदर जो होता है, पहला जो होता है वो होगा एस सी के, उसके बाद जो कनेक्शन आएगा वो होगा मॉसी, उसके बाद जो कनेक्शन आएगा वो होगा मीसो, उसके बाद जो कनेक्शन आएगा वो होगा ग्राउंड। 5 नंबर का जो कनेक्शन है वो होगा क्लॉक, 6 नंबर का कनेक्शन होगा ओ सी वन, 7 नंबर का कनेक्शन होगा एस एस और 8 नंबर जो है वो होगा बी सी सी यानी कि 5 वोल्ट। और इसको कनेक्शन करने के लिए इसका जो पॉजिटिव कनेक्शन होगा वो हम लोग इसका पॉजिटिव पे कनेक्शन कर देंगे। ग्राउंड का कनेक्शन हम लोग डायरेक्ट ग्राउंड पे कर देंगे। और यहाँ पे जो मौसी का कनेक्शन होगा वो होगा डी वन पे यानी कि डी पॉजिटिव, और मीसो का कनेक्शन होगा डी नेगेटिव पर। इस तरह हम लोग कनेक्शन करके इसको बनाएंगे।
इसको बनाने के लिए सबसे पहले ब्लैंक पीसीबी लेंगे, इसके ऊपर हम लोग इंस्टॉल करेंगे फीमेल USB जो हेडर है इसको हम लोग यहाँ पे फिट करेंगे। उसके बाद हम लोग एक LED फिट करेंगे जो कि पावर का काम करेगा। इसके बाद हम लोग दूसरा LED फिट करेंगे जो कि प्रोग्रामिंग अपलोड करने के बाद ये सिग्नल देगा। उसके बाद हम लोग एक रेजिस्टेंस फिट करेंगे जो कि 1 किलो ओम्स का होगा। उसके बाद और एक रेजिस्टेंस हम लोग फिट करेंगे जो कि 330 ओम्स का होगा। सेम टू सेम और एक 330 ओम्स का रेजिस्टेंस हम लोग फिट करेंगे। इस Circuit का Circuit डायग्राम और प्रोग्रामिंग सब कुछ वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अभी हम लोग फिट करेंगे 68 ओम्स का एक रेजिस्टेंस, उसके बाद फिर से और एक 68 ओम्स रेजिस्टेंस हम लोग फिट करेंगे। इसके बाद दो Zener डायोड हम लोग फिट करेंगे जिसका वोल्टेज होगा 3.6 वोल्ट।
तो दोनों Zener डायोड का वोल्टेज 3.6 वोल्ट होगा, क्योंकि इसका जो प्रोग्रामिंग होगा, प्रोग्रामिंग को वोल्टेज ठीक रखने के लिए हम लोग इसको अपलोड करेंगे। और लास्ट में हम लोग फिट करेंगे बेस, जो कि आईसी बेस होगा 8 पिन वाला। तो ये कंप्लीट हो चुका है। अभी हम लोग सिर्फ सोल्डरिंग करेंगे। वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको सब कुछ मिल जाएगा। अभी हम लोग इसका प्रोग्रामिंग करेंगे। अभी ये कंप्लीट होने के बाद कुछ इस तरह दिखाई देगा। इसके पीछे बहुत सारे वायर लगा हुआ है जो कि इसका कनेक्शन है। बहुत ही ईजी से हमने कनेक्शन किया है। अभी ये जो attiny85 का जो माइक्रो कंट्रोलर है इसको हम लोग यहाँ पे सेट करेंगे। कोई भी attiny85 हो, 45 हो, कुछ भी माइक्रो कंट्रोलर आप इस पर अपलोड कर सकते हैं। तो अभी हम लोग USB को लगाएंगे Computer के। तो लगाने के बाद अभी हम लोग software में जाएंगे। यहाँ पे सबसे पहले हम लोग डिवाइस मैनेजर में जाके Computer का ये जो अभी लगाया है इसको इंस्टॉल करेंगे। कैसे इंस्टॉल करेंगे, ड्राइवर पे जाएंगे। ये सब कुछ मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, इंस्टॉल ड्राइवर कर देंगे। तो अभी बूट लिंक पे जाएंगे, जाने के बाद इसको हम लोग कॉपी करेंगे। कॉपी करने के बाद अभी परफॉर्मेंस में जाएंगे, जाने के बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे। करने के बाद नीचे हम लोग पेस्ट कर देंगे। अगर यहाँ पे ब्लैंक है कोई प्रॉब्लम नहीं, आप पेस्ट कर सकते हैं। उसके बाद टूल पे जाएंगे, बूट्स मैनेजर पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे कॉन्ट्रीब्यूटेड पे क्लिक करेंगे। करने के बाद नीचे आएंगे, यहाँ पे डिजिस्टम AVR बूट को हम लोग इंस्टॉल कर देंगे। यहाँ पे पहले इंस्टॉल कर दिया मैंने। अगर लिंक इंस्टॉल नहीं करेंगे तो ये ऑप्शन नहीं आएगा। तो अभी टूल्स पे जाएंगे, जाने के बाद नीचे आएंगे, देखा आपने यहाँ पे लिखा आ रहा है डिफ़ॉल्ट पे क्लिक करेंगे, जो कि कॉमन वन हमने पहले इंस्टॉल कर दिया था, इसको क्लिक करके इंस्टॉल कर देंगे। और इस ऑपरेशन के बाद आप कोई भी software इंस्टॉल इस पर कर सकेंगे डायरेक्ट।